A very good evening dear students. जैसे कि आप लोग कहते हैं वेट ए फॉर एप्पल ठीक है? A for apple A for apple तो होता है बेटा ए फॉर एप्पल के अलावा थिंक थिंक की और क्या हो सकता है? जैसे कि A for apple and A for aeroplane A for aeroplane भी हो सकता है। ए फॉर एंट चींटी यानी कि वो भी हो सकता है। ए फॉर एक्स होती है ना ये कुल्हाड़ी, ये भी हो सकता है। और मैंने आपको क्लास में बताया था ए फोर और क्या हो सकता है, जैसे किसी का नाम A for Anmol, A for Aman, है ना, A for Arvind, A for Ayan. तो इस तरह से ए फोर और कुछ भी हो सकते हैं। तो आपने सोचना है कि सिर्फ ए फॉर एप्पल नहीं होता, ए फॉर बहुत कुछ हो सकता है। ओके, उसके बाद नेक्स्ट जैसे कि हम कर सकते हैं बेटा बी फोर, बी फोर हम करते हैं, आप करते हैं B for ball, very good, B for ball तो होता ही है। थिंक थिंक कि और क्या हो सकता है। बी फोर जैसा कि इस पिक्चर में है कि B for <coughs> baby, B for baby, B for boy, sorry है ना, बी फॉर बॉय लिखा है इसमें, बी फॉर बॉय हो सकता है। बी फॉर बॉल आप बताते ही हैं। बी फॉर बैग है ना, जो आप लेकर आते हैं, तो बी फॉर बैग भी हो सकता है। B for biscuit, B for biscuit भी हो सकता है। और क्या हो सकता है, ये बी फॉर बॉय लिखा है तो बी फॉर बेबी है ना। और क्या हो सकता है, बी फॉर बैट, जिससे आप मतलब बॉल को हिट करेंगे तो बी फॉर बॉल भी हो सकता है। और बी फॉर किसी का नाम हो सकता है, जैसे कि B for, B for, B for, B for Bablu, B for Babli, है ना। और क्या हो सकता है, बी फॉर बेटा ब्रिंजल भी हो सकता है, जिसको हम बैंगन बोलते हैं। मैं सिखाऊंगी आपको। तो आपको अगर कुछ मतलब बच्चे को आपने पेरेंट्स ये सिखाना है कि बी फोर सिर्फ एक चीज़ नहीं होती बॉल, ठीक है, बी फोर बैट भी हो सकता है, बी फोर बिस्किट भी हो सकता है। उससे उसकी वोकेबलरी थोड़ी सी डेवलप होगी, है ना, तो उसे पता लगेगा कि बी फोर बहुत कुछ हो सकता है। इसी तरह से जैसे ए फोर हम बच्चे को सिखाती हैं कि ए फोर सिर्फ एप्पल सिखाती हैं, है ना, ए फोर सिर्फ हम बच्चे को एप्पल सिखाते हैं, तो हमने बताना है कि ए फोर सिर्फ एप्पल नहीं होता, ए फोर और कुछ भी हो सकता है, किसी का नेम हो सकता है, ए फॉर एरोप्लेन जैसे मैंने आपको बताया। तो there are so many things, ठीक है। तो मतलब कि जो स्टडी का पैटर्न है वो थोड़ा सा चेंज है, तो हमने बच्चे को थोड़ा और ज़्यादा बताना है, ठीक है। Thank you.